सो हाय दोस्तों, आ, मैं हूं आपका इसके और आज हम बात करेंगे iocl की हिस्ट्री के बारे में, ठीक है। तो इसमें हम बात करेंगे कि iocl कब बना, कैसे बना, ये ग्लोबल 500 में इसका कितना रैंकिंग, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर डिफरेंट रिफाइनरी है, उसका क्या स्पेशलाइजेशन है, ओके, और डिफरेंट रिफाइनरी का कितना कैपेसिटी है, नेशनल कैपेसिटी कितना है, ओके। और हम बात करेंगे मतलब हर एक पॉइंट ऑफ व्यू की कि अभी रिफाइनरी में नया क्या हुआ, मतलब इससे एक दो क्वेश्चन आपका करेंट में लड़ने वाला, ठीक है। तो अगर आप आईओसी की तैयारी कर रहे हो, खासकर प्रोडक्शन या भी किसी ब्रांच से, ठीक है, तो आपको ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है, कि Indian Oil Refinery में कौन कौन सा प्रोडक्ट बनता है, कौन कौन सा डिपार्टमेंट, कौन कौन सा डिवीजन इसका, ठीक है, कौन सा वर्क करता है, तो ये सब जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सो हम स्टार्ट करते हैं, ओके। सो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो please do subscribe for the more information about the chemical engineering, क्योंकि इस चैनल पर आपको हर एक टॉपिक या हर एक चीज़ के बारे में केमिकल इंजीनियरिंग के जो जॉब होता है या फिर जो कॉलेज में है पढ़ रहे हैं, उससे सारे टॉपिक्स हम रिलेटेड हम इसमें कवर करते हैं। सो लेट्स स्टार्ट. सो जैसा कि आप <clears throat> देख रहे होंगे, ओके, कि यहाँ पर ही बेसिकली है आपका कि जैसा लिखा हुआ history of Indian Oil, Indian Oil that mean Indian Oil हम बात करेंगे, Indian Oil रिफाइन। जैसे कि हमारे पास मतलब देश में बेसिकली आपका थ्री पी एस यू कंपनी है, जैसे Indian Oil है, एच पी सी एल है, B P C L and private में अगर बात करें तो रिलायंस है, एस आर है एंड सेल है। ये तीन कॉम्पिटिटर है प्राइवेट में और दो कॉम्पिटिटर है गवर्नमेंट है पी एस यू में, ओके। सो हम इसके भी बारे में बात करेंगे, ओके। सो लेटर सर, जैसे कि आपको टॉपिक पे दिख, दिख रहा होगा कि Indian Oil, history of Indian Oil, a journey of Indian refining evolution up to the becoming global Fortune 500। So मैं स्टार्ट करता हूँ, ओके। सो देखिए, मतलब पहला क्वेश्चन आपके इस तरह से पूछा जा सकता है कि जो फॉर्चून 500 है, फॉर्चून 500 जैसे इससे पिछले साल का क्या रैंकिंग है वो तो हम नहीं पूछेगा, ठीक है। 2021 का जो फॉर्चून 500 का जो रैंकिंग है उसमें क्या है, तो Indian Oil जो है वो पीएसयू के खासकर एनर्जी सेक्टर में वो सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस किया है, that mean highest performance किया है, और उसका आपका जो रैंकिंग है 2012 यानी 212 है, ओके। और आपको पता होना चाहिए ये किसके ऑनरशिप में है, तो ये ministry of P and G जिसको बोलते हैं पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैस, उसके ऑनरशिप में है, ओके। और इसमें government of share G I basically I O C जो चलता है वो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के नाम से चलता है, तो उसमें एक फिफ्टी वन पॉइंट समथिंग आपका शेयर होल्डिंग है, ओके। तो that mean ये अभी सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब में आता है। अगर हम बात करें इसका हेडक्वार्टर की, तो वो आपका हेडक्वार्टर जो है वो नई दिल्ली में है। और हाँ, ये बनाया कब गया था, जैसे ये क्वेश्चन पूछा कि कब बनाया जा सकता, बनाया गया होगा, तो ये बनाया गया था 1959 में, ओके। फाउंडेड था जून 1959 में।
मतलब आज से सिर्फ सिक्सटी टू ईयर्स हो गया इसको के। एंड इसका प्रोडक्ट की बात करें तो प्रोडक्ट है आपका एल एन जी है, लुब्रिकेंट है, नेचुरल गैस है, पेट्रोकेमिकल है एंड पेट्रोलियम है। नहीं, हम ऐसे नहीं बात कर सकते कि पेरोस केरोसिन है, एच एस डी है, डीजल है। देखिए ये सब जी चीज़ें जो है ना वो पेट्रोलियम में आ जाता है। और आपका पोर-, प्लोरी, पॉलीप्रोपिलीन या फिर और भी चीज़ जो आता है वो पेट्रोकेमिकल में आ जाता है, पेट्रोलियम में आता है, केरोसिन, एच एस डी, डीजल और भी जो नेफ्था है, एम एस है, ये सारे चीज़ आपका पेट्रोलियम में आ जाते हैं। नेचुरल गैस में बात करें तो नेचुरल गैस में बनाते हैं और एल एन जी है वो भी बनाया जाता है, ठीक है। इसका मतलब देखिए बहुत से डिवीज़न उसमें बनता है, तो इसमें जनरली पेट्रोलियम जो है वो आपका रिफाइनरी डिवीज़न बनता है, ओके, पेट्रोकेमिकल। देखिए इसका सेवन बिजनेस डिवीज़न है, जैसे कि एक रिफाइनरी डिवीज़न जिसकी इस बार वैकेंसी दिया हुआ है, जिसके लिए हम लोग तैयारी कर रहे हैं, ओके। तो रिफाइनरी डिवीज़न है, दूसरा है पाइपलाइन डिवीज़न है, तीसरा मार्केटिंग है, चौथा आर एन डी है एंड पांचवा पेट्रोकेमिकल, छठा एक्सप्लोरेशन एंड प्रोडक्शन एंड सातवां एक्सप्लोसिव एंड क्रायोजेनिक। देखिए हम लोग तो सिर्फ रिफाइनरी के बारे में सुनने में ज़्यादा ज़्यादा पाइपलाइन एंड मार्केटिंग। तो एक आर एन डी डिपार्टमेंट है जहाँ पर ही इसका तकनीक मतलब नया नया टेक्नोलॉजी को डेवलप किया जाता है। फिर पेट्रोकेमिकल है, फिर एक्सप्लोरेशन एंड प्रोडक्शन, मतलब ये एक्सप्लोर भी करता है एंड प्रोडक्शन करता है। जैसे कि आपको पता होगा Indian Oil का बहुत सारे जो है वर्क जो चलता है वो रसिया में चलता है और बहुत सी जगह, जैसे कि हाल ही फिलहाल में अगर एक्सप्लोरेशन की बात करें तो जैसे ईरान था, तो ईरान में क्या था, Indian Oil जो है और Indian Oil या फिर जितने सारे जो पी एस यू था वो, वो वहाँ एक इन्वेस्ट किए थे ताकि एक्सप्लोर कर सके कि वहाँ कैसा है। तो वहाँ क्या हुआ, इतना सारे पैसे डालने के बाद करीब 500 मिलियन या आसपास की बात था, उसमें डालने के बाद वहाँ पता चला, लेकिन ईरान गवर्नमेंट ने मना कर दिया वहाँ से निकालने से, ओके। तो काफ़ी Indian Oil के लिए या फिर देश के लिए एक सेटबैक था। तो वहाँ से कहने का मतलब वो एक्सप्लोर भी करता है, वो एक्सप्लोर करने के बाद वेरियस तरह से मतलब डायरेक्ट वो इनडायरेक्ट रूप से उसको प्रोडक्शन भी करता है। <clears throat> फिर है एक्सप्लोसिव एंड क्रायोजेनिक, तो इसके बारे में हम बात नहीं करेंगे, ओके। <clears throat> तो एक्सप्लोसिव बनाते हैं और क्रायोजेनिक बनाते हैं, ओके। और आगे आते हैं हम देखते हैं <clears throat> अगर <clears throat> Indian Oil जो है वो 35% नेशनल रिफाइनिंग कैपेसिटी है, ठीक है। मतलब जितना देश में रिफाइनिंग का कैपेसिटी हो उसका से, अ, 35% Indian Oil करता है, ओके। तो Indian Oil जो ग्रुप है वो उसमें 11 ऑपरेट होता है और मतलब इंडिया में टोटल 23 रिफाइनरी, याद रखिए क्वेश्चन डायरेक्ट पूछे जाते हैं। तो इंडिया में 23 रिफाइनरी है जिसमें 11 जो है Indian Oil ग्रुप वो ऑन करता है, मतलब उसका मालिक है, ओके। और कंबाइंड कैपेसिटी की बात करें बेसिकली मतलब Indian Oil का जितना ग्रुप का कंबाइंड कैपेसिटी तो 80.7 एम टी पी यानी मिलियन, अ, टन पर एनम बोलते हैं, ओके। फिर है कि बंगोई गांव जो है इसका देखिए इंडिजीनियस ग्रास रूट रिफाइनरी है बंगोई गांव, इसका कहने का मतलब ये हुआ कि जो वहाँ के जो टेक्नोलॉजी लगाया हुआ है ना वो इंडिया के ही, जो इंडिया में जो भी डेवलप हुआ था टेक्नोलॉजी उसके थ्रू लगाया गया, ठीक है। इसी को बोलते हैं इंडिजीनियस। मतलब इंडिजीनियस का मतलब होता है कि किसी खास लोकेशन का जो अपना पहचान होता है तो उसी को बोलते हैं इंडिजीनियस। जैसे कि अभी का जो बहुत सारे रिफाइनरी में उसमें जो देखे होंगे U O, U O P है, है या बहुत से जो लिंडे या फिर और भी जो जो यूनिट लगते हैं वो विदेशी रहते हैं, तो वो इंडिजीनियस नहीं है। तो वही जैसे अभी हाल ही फिलहाल में गुजरात रिफाइनरी में या फिर न्यू अपकमिंग रिफाइनरी होते हैं तो उसमें इंडियन ऑयल के जो आर एन डी है उसका अपना टेक्निक यूज करते हैं, तो उसको बोलते हैं इंडिजीनियस टेक्निक, तो उसी को बोलते हैं इंडिजीनियस रिफाइनरी। ओके, फिर हम बात करेंगे डिग, हाँ डिगबोई रिफाइनरी जो है वो एशिया में पहला, जब एशिया में पहला होगा तो इंडिया में तो फर्स्ट होगा ही, तो इंडिया और एशिया में पहला था और ये सेटअप किया था नाइनटीन जीरो वन यानी 1901 में, ठीक है। फिर है गुवाहाटी रिफाइनरी जो है पहला पीएसयू रिफाइनरी था, याद रखिएगा गुवाहाटी रिफाइनरी पहला पीएसयू रिफाइनरी था। अगर हम बात करें कि हल्दिया रिफाइनरी के स्पेशलाइजेशन के बारे में, तो ये हल्दिया रिफाइनरी स्पेशलाइज, स्पेशलाइज था ल्यूब ऑयल के क्षेत्र में। देखिए फिर एल ए बी एफ करके है कि लिनियर अल्काइन बेंजीन और करके है, वो गुजरात रिफाइनरी बनाया जाता है, जो खासकर जो केरोसिन होता है ना उससे एल ए बी बनाया जाता है, जो कि यूज किया जाता है आपका जो डिटर्जेंट होता है ना उसको बनाने में यूज किया जाता है। ओके, फिर देखिए तो अगर एशिया का फर्स्ट हाइड्रोक्रेकर और हाइड्रो डीसल्फराइजेशन यूनिट था वो गुजरात में सेटअप किया गया था। तो अगर जो गुजरात रिफाइनरी भरे होंगे या फिर कहीं भी भरे होंगे तो उनके लिए एक बहुत ज़्यादा अच्छी बात है, वो ये ध्यान में रख सकते हैं। ओके, फिर है कि हाँ देखिए first green hydrogen production plant जो है वो सेटअप किया जा रहा है मथुरा रिफाइनरी में। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि मथुरा रिफाइनरी जो है पहला ग्रीन हाइड्रोजन जो प्रोडक्शन का, देखिए ग्रीन हाइड्रोजन कहने का मतलब ये हुआ कि ये एक ऐसा सोर्स से हाइड्रोजन प्राप्त करेंगे जहाँ पर ही फॉसिल फ्यूल का यूज नहीं होगा। तो मान लेते बाई चांस मान लेते हैं हाइड्रोजन का जो प्रोडक्शन करेगा वाटर से करना शुरू कर देंगे तो वो हो जाएगा आपका, मतलब हम नहीं जानते कि किससे करेंगे और बहुत से तरीके हैं, तो जो वाटर से प्रोडक्शन करेंगे तो वो हो जाएगा ग्रीन हाइड्रोजन। अगर ये फॉसिल फ्यूल से या आर एल एन जी से करेंगे तो ग्रे हाइड्रोजन बोलते हैं। इसी तरह हाइड्रोजन का भी कैटेगरी है, तो ये ध्यान में रखिए बहुत ज़्यादा। देखिए एक क्वेश्चन था, क्या हुआ था कि जब आपको आपने सुना होगा ताजमहल का जो रंग है कलर उड़ रहा था, तो वो बताया जाता कि इसमें मथुरा रिफाइनरी जिम्मेवार था। तो ऐसा क्या हुआ कि उस समय फिर एक पैनल सेटअप किया था इंदिरा गांधी के अंतर्गत, तो उसमें देखा गया कि इसमें रिफाइनरी का कोई रोल नहीं है, तो ठीक है। इसलिए 1998 में मथुरा रिफाइनरी को Rajiv Gandhi national quality award भी मिला था, ठीक है। तो ये बस Mathura refinery point of view से एक बताएँ कि ठीक है, तो ऐसा लोग सोचते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि मथुरा रिफाइनरी को बेसिकली अवार्ड दिया गया इसके क्षेत्र में। देखिए पानीपत रिफाइनरी जो है वो ग्रीन रिफाइनरी है जिसमें जीरो डिस्चार्ज इफ्लुएंट है, क्योंकि उसमें जानते हैं चार चार जो है ना मतलब एक मॉनिटर लगा हुआ है वहाँ पर पूरे रिफाइनरी में कि थोड़ा सा भी मतलब इफ्लुएंट जो होता है वो ना निकले, तो इसलिए ग्रीन रिफाइनरी बोला जाता है। ओके, फिर हम बात करेंगे कि IOCL का जो ब्रांड नेम है जो बहुत से हम लोग यूज करते हैं, जैसे इंडिग्रेन है, वो सीबीजी को, सीबीजी का ब्रांड नेम है, मतलब जैसे कंप्रेस्ड बायोगैस है जिसमें क्या होता है कि आपका जो सीएनजी है प्लस में उसमें हाइड्रोजन यूज करते हैं, बेसिकली अट्ठारह परसेंट से सत्ताईस ऐसे कुछ रहता है, उसमें इतना अमाउंट में हम लोग हाइड्रोजन यूज करते हैं, तो उसको बोलते हैं इंडिग्रेन उसका नाम है और सीबीजी बोला जाता है, ओके तो ध्यान रखिएगा। फिर है ऑटो गैस। ऑटो गैस जो है ना वो ब्रांड नेम है। ऑटो व्हीकल जो होता है, जैसे जो ऑटो गाड़ी नहीं, ऑटो व्हीकल होता है ना, जिसको टेंपो बोलते हैं, ऑटो बोलते हैं, तो उसमें ऑटो गैस के थ्रू भी चलाया जाता है, एलपीजी के थ्रू भी चलाया जाता है, तो उसको जो ब्रांड नेम है वो ऑटो गैस है, ओके। फिर हम बात करें लूब ऑयल का जो ब्रांड नेम है तो वो सर्वो है, ठीक है। सर्वो का बहुत सा कैटेगरी होता है तो हम वो उसके बारे में बात नहीं करेंगे, ठीक है। <clears throat> अगर हम बात करेंगे कि एटीएफ के क्षेत्र में इंडियन ऑयल का, एटीएफ मतलब होता है एविएशन टर्बाइन फ्यूल, जो प्लेन में यूज किया जाता है, जो डोमेस्टिक प्लेन है ना उसमें बेसिकली, तो उसमें जो इंडियन ऑयल एविएशन करके उसका ब्रांड नेम है, ओके। फिर है इंडियन जो डोमेस्टिक गैस है जो खासकर हम लोग घर में यूज कर रहे हैं, ठीक है, तो उसका जो ब्रांड नेम है वो इंडियन है, वो इंडियन ऑयल का होता है। अगर आपका एचपी या फिर कोई और रहता है तो वो दूसरा कंपनी का रहता है, तो ये ध्यान में रखिएगा। फिर हम बात करेंगे X P one hundred. X P hundred क्या है, एक जो लग्जरी कार होते हैं ना उनके लिए बनाया गया था, स्पेशल लग्जरी कार के लिए, जैसे बेसिकली दिल्ली, गुड़गांव, नोएडा, बेंगलुरु ये सब में ये स्टार्ट किया था। उसका ऑक्टेन नंबर हंड्रेड होता है, ओके, यह ध्यान रखिएगा। हाँ, जो पेट्रोकेमिकल जो होता है ना उसका ब्रांड नेम है प्रोपेल, ओके। और एक है एक्स्ट्रा तेज। एक्स्ट्रा तेज क्या है, इसमें एडिशनल एलपीजी है, इसको एडिशनल एलपीजी रहता है, तो ये डोमेस्टिक यूज के लिए हम लोग नहीं यूज करते बेसिकली, जो बहुत सा इंडस्ट्री है या फिर और भी चीज़ के लिए यूज करते हैं। तो उसमें क्या होता है ना कि सिक्सटी फाइव परसेंट मतलब इसका जो टेम्परेचर है वो सिक्सटी फाइव डिग्री सी के आसपास तक रहता है, तो इसमें मतलब एडिशनल कुछ एडिटिव मिलाया जाता है, ओके। फिर अगर हम बात करें कि अगर बाई चांस आपके घर में फायर होता है एलपीजी की वजह से या फिर किसी और की वजह से, तो आप इंडियन ऑयल से अगर आप कनेक्शन लिए या किसी तरह से लिए हैं तो आप वन नाइन जीरो सिक्स पे कॉल कर सकते हैं या फिर बता सकते हैं उसके बारे में, ठीक है, तो आपको तुरंत रिस्पॉन्स मिल सकता है, ओके, तो ये ध्यान रखिएगा, ओके। फिर हम बात करेंगे <clears throat> इंडियन ऑयल जो रिफाइनरी है उसका कैपेसिटी कितना है रिफाइनरी वाइज, क्योंकि ये क्वेश्चन कभी ना कभी एक दो क्वेश्चन आपसे एक्सपेक्टेड रह सकता है, ठीक है, क्योंकि प्लांट से आजकल क्वेश्चन ज़्यादा पूछ रहे हैं तो ये क्वेश्चन एक्सपेक्टेड हो सकता है, तो आप ध्यान रखिएगा। जैसे कि हम बात करेंगे डिगबोई रिफाइनरी, डिगबोई का पॉइंट सिक्स फाइव हो गया। फिर है आपका गुवाहाटी, ये सबसे पुराना रिफाइनरी है, ये फर्स्ट है और एशिया में पहला है, ओके, ध्यान रखिएगा। गुवाहाटी रिफाइनरी की बात करें तो इसका one M M T P A है, सब सारे का capacity M M T P A में है, ध्यान रखिएगा। बरौनी का six M M T P A है, गुजरात का थर्टीन पॉइंट सेवन। देखिए ये जो कैपेसिटी है ये सिर्फ इंडियन ऑयल का जो वेबसाइट है ऑफिशियल उसी पे लिखा हुआ। आप अगर बाय चांस आप जानते हैं कि हल्दिया के एट पॉइंट फाइव है तो ऐसा नहीं मानते, ठीक है, जो आई ओ सी एल जो डिक्लेयर करता है वेबसाइट पर उसी को माना जाता है, इसलिए एग्जाम में कभी आए तो इसी को मानिएगा, ठीक है, नहीं तो आपको गलत होने का चांस है, ओके। तो बरौनी का सिक्स है, गुजरात का थर्टीन पॉइंट सेवन है, हल्दिया का एट है, बंगोई गाँव उसका टू पॉइंट थ्री फाइव है, मथुरा का एट है, पानीपत फिफ्टीन है, Paradip fifteen, total six point sixty nine point seven होता है। मतलब ये इंडियन ऑयल ग्रुप जो होता है उसमें, और फिर इंडियन ऑयल का ऑनरशिप है, सी पी सी एल भी साथ में है, तो इसीलिए टेन पॉइंट फाइव उसका कैपेसिटी है आपका, तो टोटल एटीन पॉइंट टू जीरो इतना कैपेसिटी इंडियन ऑयल, जिसको <clears throat> thirty five percent capacity basically होता है।
और नेशनल कैपेसिटी जो है मतलब पूरे देश में रिफाइनरी कैपेसिटी जो है वो आपका टू फोर नाइन, दो सौ उनचास point four M M T P refining capacity है। तो ये क्वेश्चन पूछा गया था हल्दिया रिफाइनरी, तो याद ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो I hope आपको एक रफ आइडिया मिल गया होगा। सो फिर हम लोग मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए जोश के साथ। अगर और मैं बहुत जल्द ही रिफाइनरी का जो जितने प्रोसेस होते हैं या जो यूनिट होते हैं उसका जो ब्रीफ डिस्क्रिप्शन होता है मैं उसके पे लाऊंगा, या फिर जो जो केमिकल यूज होते हैं उसके बारे में, क्योंकि रिफाइनरी अब ज़्यादातर जो पूछ रहे हैं ना रिफाइनरी से ही क्वेश्चन पूछ रहे हैं, तो ठीक है, तो आप इसके लिए तैयार रहिएगा, ठीक है। तो I hope आपको कुछ ना कुछ, so thank you and best wishes to your life. I hope आप रिफाइनरी में ज़रूर सेलेक्ट होइए और फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। So thank you for watching.